अर्चनास वेज पाकशाला में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं सर्दियों के मौसम की खास सब्ज़ी बनाने जा रही हूँ। बहुत ही ज़्यादा फ़ेमस सब्ज़ी है ये, आलू मटर और गोभी की सब्ज़ी। तो सर्दियों के मौसम में अक्सर बाज़ार में बहुत अच्छे अच्छे मटर आने शुरू हो जाते हैं और गोभी के फ्लावर भी बहुत अच्छे अच्छे आते हैं। तो इन दोनों को मिलाकर और इसके साथ में हमने दो आलू भी लिए हैं। हम सब्ज़ी बनाते हैं इसकी। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। हमने गोभी और मटर इस तरीके से तैयार करके रख लिए, दो आलू काट लिए, अदरक के लच्छे लिए हुए हैं और ओनियन और गार्लिक। तो पहले से हमने इसको तैयार करके रख लिया है। अब हम एक भगोनी में पानी को उबालेंगे, गैस बंद कर देंगे, उसमें नमक डालेंगे और गोभी के टुकड़ों को हमने इसमें डाल दिया, कुछ देर रखा और फिर इसको हम छान लेंगे ताकि जो भी कोई कीड़े वगैरह कुछ हो हमें दिख जाते हैं इस तरीके से। लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा ताज़ी गोभी है क्योंकि इन दिनों में बहुत फ्रेश अच्छी गोभी आती है। तो हम इसको निकाल लेंगे। अब एक पैन में हमने एक चम्मच तेल डाला है और तेल जब गर्म हो जाएगा तो उसमें एक दालचीनी का टुकड़ा और एक तेज पत्ता डालेंगे और एक चम्मच जीरा डालेंगे। जब जीरा अच्छी तरह से भुन जाएगा उसके बाद में इसमें हम कटे हुए प्याज डालेंगे और प्याज डालने के बाद में इसे हम थोड़ी देर तक इसको भुनेंगे जब तक कि प्याज ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। तो हमने इसमें एक प्याज लिया था, इसे हमने एकदम बारीक से काट लिया था। अब जब प्याज ट्रांसपेरेंट हो जाएँगे उसके बाद में ही हमें लहसुन को ऐड करना है। आप या तो लहसुन को बारीक बारीक चॉप कर लीजिए या फिर आप लहसुन को कूट कर भी डाल सकते हैं या इसको मिक्सी में पीस कर पेस्ट बनाकर भी डाल सकते हैं। पेस्ट बनाकर डालेंगे तो ये जल्दी से पक जाता है, चॉप करके डालेंगे तो थोड़ा टाइम लगता है और लेकिन यदि कूट के डालेंगे तो स्वाद भी अच्छा आता है, बहुत टेस्टी लगती है सब्ज़ी। तो मैंने इसको लहसुन को चॉप करके डाला है और जब अच्छे से खुशबू आने लगेगी लहसुन की उसके बाद में हम इसमें आलू डालेंगे। आलू को हमें थोड़ा पकाना है। जब आलू थोड़े पक जाएँगे यानी हमें आलू को 50% पका लेना है अभी, उसके बाद में ही हम गोभी डालेंगे इसके अंदर। अब हम इसमें थोड़ी सी हम हल्दी डालेंगे। हल्दी डाल के हम इसको मिक्स कर लेंगे और मिलाने के बाद में इसको हम ढक देंगे। तो हमने एक छोटी चम्मच हल्दी डाला है और इसके ऊपर ढक्कन लगा दिया है और ढक्कन के ऊपर हम पानी डाल देंगे। पानी डालने से सब्ज़ी नीचे लगती नहीं है तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे। थोड़ी देर बाद में हम चेक करेंगे। आलू हमें थोड़े से ही पके चाहिए, ज़्यादा नहीं। तो ये आलू थोड़े से पक चुके हैं, ऐसे एक बार इसको हम चेक कर लेंगे।
अब इसमें हम मटर और गोभी को भी मिला देते हैं और अदरक के लच्छे किए थे हमने पतले पतले लंबे लंबे टुकड़े, वो भी हम इसमें डाल देंगे। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है। कुछ लोग अदरक इस तरीके से पसंद नहीं करते हैं, लेकिन सर्दियों के मौसम में इस तरीके से यदि हम अदरक डालते हैं तो अच्छा लगता है। अब हमने एक चम्मच भर के इसमें लाल मिर्ची का पाउडर डाला है और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। तो बस हमें ज़्यादा मसाले नहीं डालने हैं और इसको हल्के से हमें इस, इस तरीके से धीरे धीरे उलट पुलट करना है और फिर इसको हम फिर से ढक देंगे और कुछ देर तक इसको जब तक गोभी पकेगी नहीं तब तक हम इसे ढक कर रखेंगे और फिर उसी तरह से हम ढक्कन के ऊपर पानी डाल देंगे। यदि हम ढक्कन के ऊपर पानी डालेंगे और आँच को मीडियम कर देंगे तो मध्य मध्य आँच में बड़ी अच्छी तरह से ये सब्ज़ी बन जाती है। कुछ देर बाद में हम इसे देखेंगे, चेक करेंगे। तो गोभी पूरी तरह से गलनी नहीं चाहिए, गल जाती है तो सब्ज़ी अच्छी नहीं लगती है। तो हम इस तरीके से चेक करेंगे बीच में। इसका कोई ये नहीं है कि आप इतने मिनट बाद खोलें, बीच में थोड़ी थोड़ी देर आप चेक करते रहिए, कहीं आपकी सब्ज़ी जलेगी तो नहीं वैसे, क्योंकि हमने ढक्कन में पानी पानी रखा था ना इसलिए। तो अब हम इसको फिर से चेक करेंगे। एक बार ऑलरेडी हमने चेक कर लिया था। देखिए एकदम से सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई। बहुत अच्छी खुशबू भी आ, आती है इस सब्ज़ी की, क्योंकि सभी चीज़ एकदम ताज़ी ताज़ी डाली हुई है ना इसमें, इसलिए। तो अब इसमें हम खटाई डालेंगे। तो खटाई के लिए इसमें नींबू का रस डाला है, क्योंकि सर्दियों के मौसम में नींबू भी बड़े अच्छे अच्छे आते हैं। और थोड़ा सा धनिया हम अभी मिला देंगे और थोड़ा सा हम ऊपर से मिलाएंगे। सब्जी भी बनके तैयार हो गई है। और जो हमने तेज पत्ता और दालचीनी के टुकड़े डाले थे उसे हम निकाल देंगे, वो अच्छे नहीं लगते हैं साथ में ना, तो इसको हम निकाल कर अलग रख लेंगे और सब्जी को अब हम सर्व करेंगे। लीजिए, विंटर स्पेशल आलू मटर गोभी की सब्जी बनकर तैयार हो गई है। और जब सब चीज़ ताज़ी ताज़ी होती है तो इसमें हमें एक्स्ट्रा कुछ भी मसाले ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि फिर इसका ओरिजिनल जो फ्लेवर होता है सब्जियों का वो हमें नहीं मिल पाता है। तो आप इस तरीके से ज़रूर बनाइए, बहुत अच्छी लगती है ये सब्ज़ी। और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में, तब तक अपना खूब खूब ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you.